हेलो स्टेंड्स, वेल्कम टू अफिसेल यूटीब चैनल आफ ओरिजिन कोचिंग, आज हम पढ़ेंगे क्लास 12 का मैस्मेटिक्स इंटिग्रेशन, इंटिग्रेशन का हमारा सीरीज चल रहा है और आप लोग इसके प्रिविएस वीडियो देख चुके हैं, तो इंटिग्रेशन को हम आपको इस तरह से पढ़ा रहे हैं कि स्पेशल जो टाइप्स के इंटिग्रेशन हैं, जिस टाइप के इंटिग्रेशन उसको कांसेट लेते हैं, उस पर बेस्ट क्वस्चन कराते हैं, और इंटिग्रेशन में कमांड करने का बेस्ट तरीका यही है, आप यदि सब को एक साथ पढ़ेंगे तो mix up हो जाएगा आप बात में बहुत confused होंगे इसलिए आप उसको pattern के according study करिए और pattern के हिसाब से ही मैं आपको classes ले रहा हूँ वीडियो provide करा रहा हूँ ओके चलिए तो हम start करते हैं integration का third part और आज मैं आपको पढ़ाऊंगा trigonometry के identities पर best integration इसलिए मैंने सबसे पहले page में आपको उसकी identities उसके formula जो trigonometry में यूज होते हैं उनका collection दे रहा हूँ आप इसका skin start ले सकते हैं या आपको इसके channel में हमारे video के नीचे description में आपको इसका PDF मिलेगा ठीक है तो यह formula का मैंने आपके लेख जगा collection कर दिया है यह सभी formula पर best आपको question मिलेंगे to sin a cost b equal to sin a plus b plus sin a minus b यह सब आपने 11th class में पढ़ा है लेकिन 12th में आपको मैं हर class में याद दिलाता हूँ कि calculus पर एक command करना है तो first requirement है trigonometry का formula trigonometry का formula पर command है तो calculus पर command अपने आप हो जाएगा तो मैं अपने तरफ से कोशिज कर रहा हूँ कि आपके पास है तो भी मैं आपको provide कर रहा हूँ इसके formula तो यह है 2 sin a cost b, sin a plus b, plus sin a minus b, 2 cost है sin b equal to sin a plus b, minus sin a minus b यह पूरे formula यहाँ तक यह 4 formula c d formula sin c plus sin d equal to 2 sin c plus d by 2 तो आप लोग के पास naturally होगा 11 class में आपने पढ़ा है लेकिन फिर भी मैं इस video के साथ provide करा रहा हूँ ताकि आपको इधर उधर search करना ना पड़े भटकना ना पड़े ठीक है तो यह formula और इसके बाद यह formula sin 2 equal to 2 sin a cost है देखो यहाँ पर यह दोनो formula बहुत ज़्यादा use होता है यह formula यह formula बहुत ज़्यादा use होता है sin 2 a का और 2 sin a cost 2 a का इसको हम half angle के लिखें तो ऐसको ऐसा भी लिख सकते हैं sin a equal to लिखते हैं पर 2 sin a by 2 into cost a by 2 ऐसा भी लिखते हैं और इसको हम चाहें तो किस तरह से लिख सकते हैं cost 2 equal to cost square minus sin square equal to 2 cost square minus 1 equal to 1 minus 2 sin square जैसे इस formula को हम लिखना है cost square के लिए cost square तो cost square 1 कीज़ा टांसफर करूँगा मैं यहां तो है जाएगा 1 plus cost 2 a upon 2 1 plus cost 2 a upon 2 इस फार्म में बहुत बार यूज़ किया जाता है क्या होता है integration में integration में हम क्या है cost square का formula एक बार दोनों लिख तो फिर आपको समझाता हूँ यदि हम sin के लिए इसको बनाना चाहें तो sin कीज़ा टांसफर करेंगे अपन ते हो जाएगा sin square a equal to 1 minus cost 2 a upon 2 सबसे जादा यूज़ होने वाला फार्मूला है यह दोनो उसका region है उसका region यह है कि देखो cost square a कहीं हमको integration करना हो तो हम इसका direct irrigation नहीं कर पाते है इसलिए हमको उसको इस फार्म में लिखना होता है तो बहुत जादा इसको यूज़ होता है उसी तरह कहीं पर sin square a हो तो sin square a कहीं हम integration नहीं कर पाते है उसको 1- cas 2a upon a लिखना होता है half angle में हो तो बाकि उसी की तरह आप समझ सकते हैं cas square by 2 करूंगा तो 1 plus cas 2a by 2 that means cas a upon 2 ऐसा हो जाता है तो पूरे फार्मूले आपको लर्न करना है 10 के फार्म में change करने वाला इसके बाद आप देखो यह important फार्मूला है यह sign convert हो जाता है किसमें 10 में यह इसमें convert हो जाता है यहाँ पर 1 अपाए misprint है ना यह ध्यान नहीं देना है 2 10 upon 1 plus 10 square 1 minus 10 square upon 1 plus 10 square cas 3a का फार्मूला cas 3a का फार्मूला 10 3a का फार्मूला यह पूरे फार्मूले आपको लर्न करने है और आपके पास पहले save label हो बहुत अच्छी बात है ना तो मैं यहाँ पर आपको फार्मूला भी दे दिया चलिए अब हम इसी पर best question करेंगे आज का जो मेरा class है completely इसी पर best है trigonometry फार्मूला पर या trigonometry identities पर चलिए तो first question लेता हूं इसी तरह का question एक ले लेता हूं आपको example के लिए जैसे ncrt का question class square x dx i equal integration of class square x dx अभी जो फार्मूला बताया उसी पर ले लेता है तो naturally आपको समझ में आगे होगा आपको क्या करना है class square x को अपने को लिखना है 1 plus class 2x upon 2 dx ऐसा करोगे that equal 1 upon 2 constant है बाहर कर दिया और फिर integration of 1 1 का integration क्या होगा dx अब मैं direct direct कर रहा हूं 1 का integration x 1 का x का respect integration x और plus class 2x का integration class का होता है sin 2x और 2 नीचे divide होगे that equal x upon 2 plus sin 2x upon 4 plus c यह बहुत easy question है लेकिन मैं आपको एक pattern ने बताया कि class square x का इस प्रकार से होता है ठीक है sin 2x upon 4 plus c अब हम लेते हैं sin square x का यह मैं easy question से start इसलिए करता हूँ कि आपको पता है कि इनका जैसे future में कहीं पर आपको class square x का integration के जहुरत पढ़े तो आप और अल लिख लो formula की तरह लिख लो x by 2 plus sin 2x upon 4 clear चलो यहाँ पर हम sin कभी कर लेते हैं तो i equal to integration of sin square x dx इसका integration करना होगा तो कैसे करे होगे जैसे यहाँ पर 1 plus class 2x formula लिखा ठीक है तो यह 1 minus class 2x 1 minus class 2x 1 plus class 2x class का होता है और 1 minus class 2x sin का होता है upon 2 dx अब इसका integration करें 1 upon 2 हमने बाहर कर लिया 1 का integration करेंगे तो यह x हो जाएगा और minus class 2x integration करेंगे हो जाएगा sin 2x upon 2 that equal 1 upon 2 multiply करो x by 2 minus sin 2x upon 4 plus c this is the answer x by 2 minus sin 2x upon 4 plus c तो class is correct और sin square x का integration important होता है एक्जाम में भले ही ना है लेकिन इसका आपको आगे जब advance अपन integration करेंगे तो इसका बहुत ज़ुरत पड़ेगा इसलिए मैंने आज के class को completely trigonometry के substitution में बाद में करूँगा देखो मैं इसके पहले वाले वीडियो में substitution आपको सिखाये था लेकिन इसमें एक part होता है trigonometry substitution त्रिकोन विति पतिस्थापन लेकिन उसमें integration by part का यूज होता है खंसा समाकलान का इसलिए उसके बात करूँगा मेरा मैं calculus में जो वीडियो आपको provide कराऊंगा वो ऐसे step में होगा जो proper step है जिस step पर learn किया जाता है सीखा जाता है मेरा बहुत lang experience है मुझे पता है book के order इधर दर होंगे तो आप परसान मत होना मेरे order के carding आप करो कि किसके बाद क्या करना है क्योंकि मैं उसको ऐसा proper order बनाया हूँ कि next topic को समझ में आने के लिए previous हमारा क्या concept strong होना चाहिए इस बात को ध्यान में रखके मैं वीडियो बना रहा हूँ चलो next question कुछी इस तरह क्यूब कर लेते हैं पर i equal sin cube x dx देखो इसका integration हम दो तरीके से कर सकते हैं एक तो यह कि cast sin 3x का मैंने आपको formula बताया sin 3x का formula देखो यह sin 3x का formula clear यह formula में typing में कुछ mistake हो गया होगा देख लेना यह cube रहेगा cube होगा भई यह cube रहता है इसमें भी cube यहां cube थोड़ा correct कर लेना है और देख लेना आप लोग अपने recording तो यहां से हम sin 3x का formula निकालेंगे और इसके form में और integration हम कर सकते हैं वहाँ पर एक तरीका यह है इस formula का use करके clear लेकिन यदि हम वहाँ पर चाहें तो मैं आपको easy way में दूसरे तरीके से बता रहा हूँ इसको मैं बता रहा हूँ इस तरीके से देखो therefore i equal यह हमने लिख लिख लिया sin 3x को sin square x into sin x dx यह लिख लिया मैं substitution यूज़ कर रहा हूँ यहां पर उसमें direct formula से भी हम कर सकते थे लेकिन वो lengthy है क्यों calculus में खासना trigonometry में method बहुत है अब इसके पास sin square x को लिख दिया मैंने 1 minus cas square x or into sin x dx clear now put अब हम यहाँ पर put कर देते हैं cas को अपन cas x को t सपूस्ट करें तो sin x dx अपने आप आ जाएगा तो यहाँ पर हमने put कर दिया cas x equal to t now differentiate इसका हम differentiation करेंगे तो cas का होता है minus sin x minus sin x equal to हो जाएगा dt by dx therefore इसको इधर transfer कर दो तो यह हो जाएगा sin x dx equal minus को उधर तो minus dt अब यह values अपने यहाँ पर put up कर दे तो यह यहाँ पर जो हमारा value है sin x dx इसके जगा में हम क्या रख देंगे minus dt और उसके बाद इसका integration कर देंगे 1 minus x square cas x square को यह t को अपन put कर देंगे x के जगा में तो हमारा question क्या हो जाएगा next step therefore i equal integration of 1 minus cas square x मतलब 1 minus t square 1 minus t square और यह minus dt तो dt minus को लिदिया मैंने बाहर अब इसका हम integration कर सकते हैं integration करने पर minus बाहर लिखा 1 का t के respect में t और minus t square हो जाएगा t cube upon 3 plus c that equal minus कंदर multiply कर रहा हूं t का value रख रहा हूं तो t का value क्या है अपने पास cas x तो minus cas x minus into minus plus यह हो जाएगा cas cube x upon 3 plus c तो minus cas x plus cas cube x upon 3 plus c यह इस का अचर हो जाएगा clear देखता है बुक में का अचर दिया है minus cas x plus cas cube x अब पान 3 plus c यह भी NCRT question है यहाँ पर एक चीज़ आप ध्यान देना एक बहुत important बात आप से discuss करने जा रहा हूं यह ध्यान देना by the way मैं यहाँ पर starting में ही sine cube x के formula को use किया होता इस फाम में नहीं आता यह answer इस फाम में नहीं आता फिर answer आता 3x के फाम में तो आप परेशान मत होना कई बार आप बुक में जब question solve करोगे खासका trigonometric function में तो integration में क्या होता है trigonometric function में answer change हो जाते है वो इस बात पर depend करता है कि आपने starting कैसे किया है तो answer दूसरा आए तो आपको बिल्कुल भी परिशान नहीं होना है यदि वहाँ पर मैं science cubics का फार्मूला लगाता तो वो दूसरा आता ओके चलिए ठीक है तो यह ध्यान रखना अब देखो next question Hello students An Academy लेके आया है class 10th CBSE students के लिए math and science का combat इस competition में आप class 10 CBSE की students के लिए है main points और main features आपको बता दूँ आपके score, speed score leadership board आपको so होगा, सबसे important बात exam का information 40 minutes का exam होगा 30 questions पूछे जाएंगे ऐसे 6 combats होगे आगे मैं उसको schedule बताऊँग आपको negative marking होगा English and Hindi language में होगा और आपको solution के detail videos आपको provide करा जाएंगे ओके, now next ये सबसे important बात की आपके इसके schedule क्या है combat 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th and 6th combat जो होना है 1st, 31st January को mathematics and science रहेगा सभी में 2nd, 40th February 3rd, 20th February and next, 14th March 28th March and 11th April ये schedule आप note कर लिजिए और इसके बाद आप देखिए आपका syllabus कि आपके syllabus क्या क्या होंगे तो mathematics में आपका 10 CBSE board में जो नेस्ट को syllabus है number system, algebra, coordinate geometry, trigonometry, geometry, mensuration, status and probability and the syllabus of sciences chemical substances, word of living natural phenomena, effect of current and natural resource this is your syllabus and the next detailed video solution प्रवाइड होगा आप और आपसन होंगे मैं आपको बता चुका और यहाँ पर देखिए आगे आप question understanding type के concept और application पर best question होंगे यहाँ पर आप देखो जो first आपका होने वाला है board 10th CBSE board वालों का January 31st 2021 में 11 AA morning में यह आपका first combat है, पहले मैं आपको बता दिया सबसे important बात आपको इन रोल कैसे होना है आपको app download करके core use करना है unacademy और यह है आपका reward first rankers को 12th month का unacademy CBSE class 11 का subscription मिलेगा, plus subscription and rank 2 को 6 month का class 11 plus subscription third rank को 6 month का unacademy CBSE class 11 subscription and rank 4 में 50 student select होंगे, जहाँ पर 1 month unacademy का आपको class 11 का CBSE का plus subscription मिलेगा तो आपके लिए best opportunity है आपके लिए best opportunity है आपके इस combat में participate करिए ओके, thank you यह easy method था generally हम easy method को provide कराते हैं calculus में method बहुत हैं खासकर इसमें trigonometry में क्योंकि formula बहुत हैं इसके बाद हम sin class का एक साथ combine form वाला question देखते हैं sin x, sin 2 x, sin 3 x i equal sin x into sin 2 x into sin 3 x इस pattern के question देखो आप इस pattern के question को हम कैसे करते हैं देखो, यहाँ पर हमको अलग-अलग sin x है sin 2 x है, sin 3 x है तो 2 sin x, 2 sin sin b 2 sin sin b का formula जो पीछे में देखो, आप लोगको trigonometry का formula ही याद नहीं है तो मैंने जो chart दिया हैं उसे पहले याद करना फिर exercise main tree करना अभी तो मैं आपको उसको बस आपको दे दिया उसके बाद आप उसको learn करने के बाद आगे बढ़ना तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा ठीक है अब यहाँ पर देखो sin 2x, sin 2x, sin 3x clear 2 sin a, sin b का हमको formula यहाँ पर use करना है 2 sin a, sin b 2 sin a, sin b 2 sin a, sin b यह formula यूस करना है का से minus b? minus cos a plus b cos a minus b minus cos a plus b clear? कोई सा formula यूस करों समझ गया है? 4 2 sin a, sin b cos a minus b cos a minus b plus sorry, minus minus cos a plus b यहाँ पर मैं क्या कर दिया? integration के बाहर 2 divide कर दिया तो 2 multiply कर दिया क्योंकि 2 sin a, sin b चाहिए इसको हम a ले लेंगे, इसको हम b ले लेंगे तो 2 sin x into sin 2 x into sin 3 x dx clear? that equal 1 upon 2 1 upon 2 अब यहाँ पर हम पहले formula एप्लाई कर दें इसमें, इतने में तो cos a minus b यह हो जाएगा, cos a minus b मतलब cos x हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर cos minus x cos x होता है ठीक है? और minus cos a plus b तो दोनों का सम कितना हो जाएगा? 3 x और into यह हो जाएगा sin 3 x dx that equal आगे हम सालो करें 1 upon 2 अब हम क्या करें? इसके साथ इसका मल्टिप्लाई कर दें तो cos x into sin 3 x minus cos 3 x into sin 3 x into dx ओके? that equal 1 upon 2 अब क्या करें? फिर दोनों को 2 2 चाहिए 2 cos a sin b 2 cos a sin b तो दोनों को 2 2 चाहिए तो बाहर में 2 मल्टिप्लाई कर देता हूं यह question for lengthy बनता है लेकिन आपको बनाना इसी मेथड से मेथड फिक्स है 1 upon 4 2 अंदर मल्टिप्लाई करूंगा यह हो जाएगा 2 cos x into sin 3 x minus 2 cos x minus sin 3 x minus 2 cos 3 x into sin 3 x d x that equal 1 upon 4 अब यहाँ पर हमको क्या करना है 2 cos a sin b 2 cos a sin b का फार्मूला यूज़ करना है तो पीछे फार्मूला आपको लगर न कर ले ना मैं यहाँ पर डारेक्ट इसका फार्मूला लगा रहा हूं 2 cos x sin 3 x sin a plus b sin a minus b sin a plus b sin a minus b sin a plus b sin a plus b मतलब 4 x sin a plus b फार्मूला आप लोग देख लेना sin a plus b होता है मैं डारेक्ट लिक रहूं और sin a minus b plus sin क्या फार्मूला होता है 2 sin 3 x कास x 2 sin 3 x कास x ठीक 2 sin a कास b का फार्मूला अपन एप्लाई करेंगे हाँ पर फार्मूला को था साथ यहां रखना इसको हम ले रहे हैं a और इसको ले रहे हैं b तो sin a plus b plus sin a minus b होता है ठीक है sin a minus b मतलब क्या हो जाएगा इसको a लिए है तो 2x होगा किसी को b लिए सकते हैं बाद में हो adjust हो जाता है minus minus देखो यहां पर फार्मूला लगाएंगे अपन ठीक है तो यह अपन a लिए इसको और इसको b लिए तो a लिएंगे तो क्या हो जाएगा यह sin 3 और 3 यह हो जाएगा 6x और 3x minus 3x 0 sin 0 0 हो जाएगा तो इसको हटा दिये वो 0 हो गया dx ओके that equal 1 upon 4 अब इसका integration करें तो sin 4x upon 4x तो क्या हो जाएगा sin का minus cos 4x upon 4 यह हो जाएगा minus cos 2x upon 2 और यह हो जाएगा minus का plus cos 6x upon 6 plus c clear that equal अंदर इसको multiply कर दें तो minus cos 4x upon 16 minus cos 2x upon 8 plus cos 6x upon 24 अब इसको multiply ना भी करो तो भी चलेगा इस value का आप चाहो तो बाहर में रख सकते हो अपान 4 को कर दो भी चलेगा या और भी कामन कर आंसर लिखने के बहुत फाम है और अंदर multiply भी कर सकते हैं और कामन भी नहीं कर सकते हैं यहाँ पर 2-2 कामन है देखो सब में उससे कोई फर्क नहीं पड़ता trigonometry में आंसर कई तरीके से आ सकते हैं integration में तो इसके लिए बिल्कुल भी confuse मत होना इसके और भी तरीके हैं साल्व करने के इसको साल्व करने के और भी तरीके हैं लेकिन हम better जो तरीका है क्योंकि यहाँ पर तो formula देखो integration भी पार्ट जब आगे पढ़ेंगे तो u, v, w सपोस कर भी कर सकते हैं integration आप u into w लेकिन वह बहुत लेंदी होता है इसलिए calculus में क्या है जो suitable method है जिस method से वह easy बनेगा उस method के एक आडिंग हम उसका collection करते हैं कि कौन से question को कैसे बने कहां algebraic substitution करना है कहां trigonometric का फर्मगा लगाना है कहां पर trigonometric substitution करना है यह सब चीज को ध्यान में रखना पड़ता है और आप सोचोगे कि सर कैसे पता चलेगा वो practice से पता चलेगा जैसे जैसे आपकी practice होती जाएगी आ लेकिन एक बात आपको समझ में आ रही होगी कि यदि यहां पर हमको formula याद नहोँ यदि हमको यहां पर formula याद नहों तो कुछ नहीं कर सकते इसलिये मैं ने question बताने से पहले सबसे पहले आपको formula का collection दिया मैं बार- благодар हर question के बाद आपको याद दिला रहा हूं कि जब आप इस वीडियो को देखो, तो पहले सुरू के दो पेज में जो फार्मूला दिया है उसका अप अच्छे से लर्म न कर लो, उसका स्कीन साट ले लो, यह आपके बूक में एवलेबल होगा, वैसे आपको 12 के बूक में प्रापर अबलेबल नहीं होगा, सब 11 के मेंटर है मैंने वहाँ से कलेट करके लाके यहाँ को रिलेट कराया है, कि यहाँ ज़ूरत है, तो यहाँ मैं आपको बता दूँ, वैसी टिग्नमेटर सब्सिट्यूशन में जाओंगा, वहाँ सब्सिट्यूशन का भी चार्ट दूँगा आपको, हाला कि मैंने इनवर्स इग्नमेटरी में पढ़ाया है चलो, नेस्ट नेस्ट कोस्चन अपन देखते हैं किस तरह का कोस्चन ले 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 और अपन चलो, एक अच्चा कोस्चन लेते हैं साइन इस्क्वार एक्स इंटू कास इस्क्वार एक्स देखो, दोनों का कमबाइंड समझ जाओ हमने अलग अलग किया है आई इक्वार टू साइन इस्क्वार एक्स इंटू कास इस्क्वार एक्स देखो देखने से अजीब लगता है कैसे बनेगा हमने sin square x का अलग से किया है यहाँ पर हम इसको u into v से भी कर सकते हैं आगे integration by parts पढ़ने के बाद लेकिन अभी हमने उसको पढ़ा नहीं है तो यहाँ पर हमको trigonometric formula ही use करके बनाना है तो किस तरह से अपन इसको शुरुआत करेंगे देखो जैसे वहाँ पर किया था therefore i equal integration आप sin square x को लिख सकते हैं 1 minus cos 2x upon 2 और इसको लिख सकते हैं 1 plus cos 2x upon 2 dx ऐसा लिखा जा सकता है इसको clear that equal that equal अब यहाँ पर आगे देखो यह 2 into 2 को 1 upon 4 मैंने बाहर कर दिया यह है a minus b, यह है a plus b एक bracket में a minus b, एक में a plus b मदला होता है a square minus b square तो इसको हम लिख सकते हैं 1 minus cos square 2x ऐसा लिख सकते हैं यहाँ बाहर रख दिया इसको और into dx ओके, यहाँ पर यह खीचने के जूरत नहीं है धोका होता है फिर 1 minus cos square 2x 1 minus sin square theta cos square theta है 1 minus cos square theta, sin square theta होता है इसको लिख सकते हैं पर 1 upon 4 integration यह हो जाएगा sin square 2x dx clear therefore, i equal अब देखो 1 upon 4 अब इसको हम क्या कर सकते हैं sin square 2x जैसे हमने sin square x को 1 minus cos 2x upon लिखा वैसे इसको क्या लिख सकते हैं 1 minus cos 4x 1 minus cos 4x upon 2 ऐसा लिखा जा सकता है बस trigonometric के formula यूज होता जा रहा है ऐसा क्यों लिखा क्योंकि square प्खाम integration लिखा सकते जैसे हमने sin square x को यह sin square x को यह लिखा है 1 minus cos 2x upon 2 वैसे sin square यहाँ x से है, यहाँ 2x है, 2 times है, तो यहाँ भी 2 times हो जाएगा, 4x हो जाएगा, यह formula आपने 11 से बहुत use किया है, that equal, अब integration करें, 2 को बाहर करो, 1 upon 8 हो जाएगा, और integration करें, तो 1 का x का respect में x, और minus cos 4x को हो जाएगा, sin 4x upon 4 divide होगा, upon 4 plus c, this is final answer, तो 1 upon 8 x minus, 1 upon 8 x minus, sin 4x upon 4 plus c, this is the final answer, ओके, clear यह question आपको, एक आद question और कुछ अलग ढगा ले लेते हैं, ताकि आपको कुछ नएया चीज हम समझा सकें उसमें, चलिए, बहुत अच्छा question ले रहा हूँ मैं, इस question से आपका बहुत सा concept clear होगा, जनरली मैं question का selection ऐसा करता हूँ, कि उसके help से आप बहुत से question बना सको, ठीक है, इसलिए मैं different type का question लेते जा रहा हूँ, देखो, next question है, i equal integration of 1 upon sin x into cos cube x, 1 upon sin x into cos cube x dx, यह rare collection है question का देखो, rare collection क्यों है, क्योंकि जिस question में कुछ additional adjustment होता है, मतलब जो क्या होता है, traditional नहीं होता, traditional method पर नहीं होता, जिसमें rare कुछ अलग miscellaneous type का adjustment को question को याद रखना पड़ता है, इस तरह के question को आपको थोड़ा सा याद भी रखना पड़ेगा, दर्वाइस आप बना नहीं पाएंगे, इनके लिए practice चाहिए, थोड़ा memory में भी चाहिए, तो यहाँ पर हम इसको कुछ भी करने के condition में नहीं है, तो क्या करते हैं, यहाँ पर एक unique adjustment है, 1 को हम लिखते हैं यहाँ पर sin square x प्लस cast square x, ऐसा लिखना पड़ेगा, otherwise यह question नहीं बनेगा, आप ऐसे question में कुछ निसान लगा के रखो, इस question में आप इस तरह से star लगा के रखो, ताकि revision के समय आप इसको ज़्यादा ध्यान दे सको, clear, क्योंकि यह question क्या है, miscellaneous concept पर है, जब तक किसी student को यह याद ना आए, कि 1 को मेरे को sin square plus cast square तो ले के बैठे रहेगा question, तो ऐसे question को आप फ़रा सा highlight करके रखा करो, ताकि आपको पता चल जाए, कि मुझे उसको कैसे बनाना है, ठीक है, that equal, अब इसको क्या कर सकते हैं, अब इसको अलग-अलग divide करो, तो जब इसको इसके साथ divide करूँगा, तो एक sign cancel out हो जाएगा, और यह हो जाएगा, sin x upon cas, एक sign cancel out हो गया, तो हो जाएगा cas cube x, sin x upon cas cube x, dx plus इसके साथ में इसको अलग-अलग divide करूँ, तो यहाँ पर ए हो जाएगा, 1 upon sin x, और यहाँ पर देखो, cas square x है, cas cube x है, तो यहाँ पर बच जाएगा, क्या यह? cas x dx, अलग-अलग divide किये तो, इस तरह से हो जाएगा, clear, that equal, आगे देखो, एक sign upon cas 10 होगा, यह 10 x हो गया, और एक इसमें cas square x बचेगा, वो reciprocal होके क्या होएगा, say square x dx, और plus, यहाँ पर क्या होगा, देखो, one upon, cas square x, यहाँ पर कुछ गलत लिग दिया, नहीं ठीक है, question तो ठीक है न, question में गड़ी है क्या, cas x upon, सेख लाना है अपने को, cas, cas square x, sin square x plus cas square x, sin x into cas cube x, cas x, सेख यहाँ पर भी लाना है, तो सेख आ जाएगा, सेख square लाना है, यहाँ पर भी सेख square लाना है, एक काम करें, अपन यहाँ पर, देखो कितना adjustment हैं से, बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, यहाँ पर क्या करो, cas square x upon cas cube, 1 upon sin x तो रहने दो, यहाँ पर एक ही cas को, cancel out कराओ, एक cas को रहने दो, एक को अपन cancel out कराएंगे, तो cas square x बचेगा, ऐसा क्यों किया गया है, ऐसा किया गया है, ताकि हम उसको, sec बना सके, तो cas upon sin x into cas x बना सके, ठीक है, ऐसा करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ sec है, तो यहाँ भी sec लाना पड़ेगा, फिर अपना substitute करेंगे, तो देखो, कितना ध्यान रखना पड़ेगा, इस question में, यह बहुत rare question है, बतायें मैं आपको, पहली बात, यहाँ ध्यान रखना पड़ेगा, दूसरा यहाँ पर आपको, पूरे case square x को, इसको इसके साथ cancel out नहीं कराना है, एक को कराना है, और एक को बचा के रखना है, ताकि हम इसको सेक लिख सके, अब आगे हम इसको क्या कर सकते हैं, ध्यान देना, यह rare of the rare question है, इस तरह का question एक ज्याम में आगा, तो बड़ी परिसानी होती है, यदि याद ना रहे तो, तो यह इसको हम सेक लिख सकते हैं, इसको सेक की स्क्वेर रख सता है, तो आगे हम यहाँ पाइसमें सब्सिटिटियुशन करेंगे, now put, 10x, 10x एक्वल टू T put करेंगे, now differentiate, इसका differentiate करेंगे, तो हैएगा, सेक की स्क्वेर एक्वल टू DT by DX, therefore DX फिधर टांसफर करें, तो हैएगा, से की स्क्वेर एक्स इंटू dx इक्वेल टू dt therefore i equal integration up i equal to integration up अब हम इस value को put up करें तो therefore 10x को हमने का suppose किया है t, t हो जाएगा t into से की स्क्वेर एक्स dx यह जो से की स्क्वेर एक्स dx है वो से की स्क्वेर x dx किसके इक्वेल है dt के तो यह dt हो जाएगा और प्लस integration up से की स्क्वेर एक्स dx dt और 1 upon 10x तो 10x के आए t यह हो गया 1 upon t dt देखो कितना unique question है यह हो जाएगा t square upon 2 प्लस यह हो जाएगा लाग t plus c that equal t का value हम यहाँ से put up करें तो t का value हमने का suppose किया है 10x तो यह हो जाएगा 10 square x upon 2 प्लस लाग t तो t का value क्या है 10x तो लाग 10x प्लस c this is final answer यह क्या है final answer हुआ तो यहाँ पर आप देखो कि 10 square x upon 2 प्लस लाग 10x प्लस c इसका answer होगा यह unique question है इस तरह के question में आप इसको marking करके रखो highlight करके रखो अपने इसमें भी एक आप दिन में आपको समझाओंगा how to mark के book खास कर mathematics में mathematics में star लगाने चाहिए question में 1 star, 2 star, 3 star अपने लिए अपनी जानकारी के लिए 1 star लगाए तो थोड़ा difficult था जो खुद से नहीं बना किसी से help लेना पड़ा या दो बार तीन बार try करने के बाद बना 2 star लगाए तो ऐसे question में 2 star लगा के रखो जिसको teacher से पूछना पड़ा या कहीं से help लेना पड़ा 3 star उसमें लगा के रखो जो mislaneous है बिल्कुल different type का है जिसको हम भूल गए तो नहीं बना सकेंगे जो traditional method से जो पारंपरिक विधी होती है उससे हटके है तो यह star लगाने से फायदा यह होता है कि कल के लिए जब बहुत side time में जब exam का आप preparation करेंगे तो वहाँ पर फिर आपको परेसान नहीं होना पड़ेगा फिर आप बहुत असानी से उन चीजों को पहले priority में रखेंगे जो अलग है suppose कल मेरा exam है आज में जब रिविजन करना है तो क्या पूरे mathematics को revise कर आज सकता है नहीं कर आज सकता तो दो चीज़ रिवाइस करो एक तो formula revise करो और दूसरा revise करो ऐसे typical type के question जो different concept पर थे खर इन चीजों पर मैं बाद में फुर्सास से अलग से वीडियो पर बात करूँगा exam कैसे item करना चाहिए कैसे देना चाहिए अभी समको पढ़ना है तो उस पर मैं अलग से बात करूँगा लेकिन यह अपनी सान लगा के रखो तो आज मैंने आपको trigonometry के formula पर best question कराया आगे मैं देखता हूँ trigonometry के formula पर ही best होगा कुछ question और और उसके बाद फिर अपन आगे integration by parts integration by trigonometry substitution one by one करते जाएंगे आपको मेरा last में एक ही suggestion है formula के साथ कोई compromise ने पहले formula अप learn करो जितने formula मैं आपको बता रहा हूँ फिर काम असान हो जाता है तो आप practice करते नहीं यह लगा था ओके thank you